नमस्कार विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपके फेवरेट चैनल में जिसका नाम है Magnet Brains और मैं हूं शिप्रा तिवारी। बहुत बहुत स्वागत तो मैंने कर ही दिया है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। तो आज भी कोने से आने का कारण समझ में आया आपको कि अब हम एक नया फाइलम शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Coelenterata. पर हर क्लास की तरह इस क्लास में भी हम लोग जानेंगे कि पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था। पिछली क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, NCERT बूटी। तो ये मेरे ख्याल से अभी मुझे बार बार एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमने कई बार पढ़ लिया। तो आज हम लोग एक नया फाइलम शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है फाइलम Coelenterata. Coelenterata जो है एक्चुअली ये एक ट्रू मेटा you Metazoa है, ठीक है। देखिए मेटाजोआ क्या होता है, Metazoa are the group of animals, ठीक है। Metazoas are what, these are the group of animals, okay. Now हम मेटाजोआ को दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक होता है पैराजोआ और एक होता है you Metazoa, ठीक है। एक क्या होता है पैराजोआ और एक क्या होता है you Metazoa. Done, okay. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, you Metazoa के अंदर कौन आता है? You Metazoa के अंदर आते हैं ट्रू एनिमल्स जिसके अंदर टिश्यू का ऑर्गेनाइजेशन होता है। पैराजोआ के अंदर कौन आते हैं? इसके अंदर वो एनिमल्स आते हैं जिनके अंदर टिश्यू का ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता, जबकि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो अभी आपने कौन सा फाइलम पढ़ा था? हम लोगों ने पढ़ा था पॉरीफेरा के बारे में, जिसमें सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, ठीक है। और ये मेटाजोआ के क्लेड या मेटाजोआ के पार्ट पैराजोआ में आता है। You Metazoa के दो पार्ट है, चलिए शुरू कर देते हैं हम लोग। सो, मैंने आपको क्या बताया अभी, अभी हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ने से पहले आपको कुछ चीजें क्लियर कर दूं मैं, देखिए ध्यान से कि where it is the red colour, okay. So suppose that मैं बता रही हूँ मेटाजोआ, ठीक है। मेटाजोआ क्या होता है? Metazoa are the group of animals, ठीक है। मेटाजोआ को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, एक होता है पैराजोआ, ठीक है, और एक होता है you Metazoa, ठीक है। ध्यान से समझते जाना, नहीं तो नजर हटी और यहीं सट से दुर्घटना घटी। पैराजोआ के अंदर कौन आता है? जिसमें सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। कौन आता है? Cellular level of organisation. Example क्या है इसका? एग्जाम्पल है स्पॉन्जेस, ठीक है, ओके। और आपके you Metazoa में क्या आता है वो अब हम लोग जानने वाले हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि Metazoa group of animals, we are divided into two clades. Number one is the Parazoa. Parazoa के अंदर आते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वाले एनिमल, जो कि है पॉरीफेरा, मतलब उसको हम लोग you Metazoa के अंदर नहीं पढ़ सकते। You Metazoa के अंदर मतलब ट्रू एनिमल्स।
यूमेटाजोआ मतलब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, यूमेटाजोआ मतलब टिश्यू पाया जाएगा आपके अंदर, ठीक है। यूमेटाजोआ मतलब ऑर्गन पाए जाएंगे आपके अंदर, ठीक है, ओके। नाउ अच्छा, इसी के ऊपर मैं लिख दे रही हूँ, शायद आपको क्लियर हो भी जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यूमेटाजोआ के भी बेसिकली दो पार्ट होते हैं। यूमेटाजोआ का पहला पार्ट क्या होता है? रेडिएटा, ठीक है। यूमेटाजोआ का पहला पार्ट क्या होता है? रेडिएटा, और दूसरा पार्ट होता है बाइलेट्रिया। आई बात समझ में? यूमेटाजोआ के दो part, one is the radiata and number two is the bilateria. आई बात समझ में? नाउ रेडिएटा के अंदर कौन आता है? रेडिएटा के अंदर वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जिनकी सिमेट्री होती है रेडियल, ठीक है। ये होते हैं डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक। और ये होते हैं एसिलोमेट। कैसे होते हैं? एसिलोमेट। इसका उल्टा आप कर दीजिए, जैसे कि अगर आप बात करते हैं बायलेटरल, हालांकि मैं बाहर हो रही हूँ, डोंट वरी, बोर्ड दिख रहा है क्या? बायलेटरल सिमेट्री, अरे आवाज तो सुनाई दे रही होगी ना। ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक, और थर्ड इज सीलोमेट, ठीक है। सो अब आप समझिए कि मेटाजोआ को basically we were divide into two parts. Number one, ये क्लासिफिकेशन याद रखिएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में आ जाएगा तो माथा फोड़ते बैठे रहेंगे वहां पे, फिर आपको मेरी याद आएगी कि मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रही थी और किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। तो सुनना है अपने को कि मेटाजोआ का मतलब क्या होता है, these are the group of organism और द एनिमल। पर ग्रुप ऑफ एनिमल भी भैया हर प्रकार हर समय एक जैसे नहीं होते। एक होता है पैराजोआ के अंदर आने वाले एनिमल, पैराजोआ के अंदर वाले आने वाले वो एनिमल होते हैं जिनके अंदर सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, और एक होता है यूमेटाजोआ, यूमेटाजोआ के अंदर आने वाले जो एनिमल होते हैं these are called as true animals. क्या कहलाते हैं ये? ट्रू एनिमल्स कहलाते हैं। यूमेटाजोआ को बेसिकली हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, one is a radiata and second one is a bilateria. मैंने रेडिएटा के बारे में आपको कहीं पढ़ाया भी था, ठीक है। रेडिएटा जो है, रेडिएटा के अंदर वो एनिमल्स आते हैं जिनके अंदर रेडियल सिमेट्री होती है, ठीक है, वो डिप्लोब्लास्टिक मतलब जो दो जर्म लेयर होती है और एसिलोमेट होते हैं। जबकि बायलेट्रिया जो होता है ये वेल डेवलप्ड ग्रुप है यूसे मेटाजोआ के, जिसमें सीलोमेट होते हैं, मतलब सीलोम होता है, तीन जर्म लेयर होती है और बायलेटरल सिमेट्री होती है, ठीक है। डन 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 डन, इतनी बात आपको समझ में आई। तो कुल मिला के आपको क्या समझ में आया? कुल मिला के समझ में आया हमको कि ये एक रेडिएटा है। क्या है ये? एक रेडिएटा है, और रेडिएटा you Metazoa का ही एक पार्ट होता है। आई बात समझ में? ठीक है, बहुत ही गंदा लिख दिया क्या मैं, चलो थोड़ा साफ लिख देती हूँ, ठीक है, तो टेंशन नहीं लो, मैं साफ लिख रही हूँ तुम्हारे लिए। सो ये हो गया you Metazoa, ठीक है, ओके। सो you Metazoa Coelenterata के अंदर आने वाले, यू मेटाजोआ के अंदर Coelenterata आता है, ठीक है। अब हम लोग बिना देर किए कूद जाते हैं, गोते लगाते हैं सीधा जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पे, ठीक है। ल्यूकार्ट ने सबसे पहले सीलेंट्रेट टर्म को कॉइन किया, सबसे पहले बताया। Coelenterata सबसे सिंपलेस्ट मेटाजोअन होते हैं, जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है। नाउ द टर्म दिस क्या कहते हैं आपका Coelenterata, ठीक है। तो term Coelenterata it is आ, क्या कह सकते हैं इसको हम लोग, हम लोग ये कह सकते हैं कि the term coelenterata is due to the presence of central cavity. ठीक है, अब मेरी बात समझना, coelenterata का नाम जो है coelenterata ही क्यों पड़ा, coelenterata का नाम coelenterata ही क्यों पड़ा? कुछ और पड़ जाता, शिप्रा पड़ जाता, ठीक है, और कुछ और पड़ जाता, पर coelenterata के अंदर बच्चों अगर आप ध्यान से देखें तो ऐसी एक खाली जगह आपको आसानी से बिल्कुल दिखाई देगी। इस जगह को आप लोग क्या कहते हैं? इस जगह को हम लोग कहते हैं गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। क्या कहते हैं इसको हम लोग? Gastrovascular cavity. अब तुम बताओ पेट में गैस कहाँ बनती है? पेट में गैस डाइजेस्टिव सिस्टम में बनती है, बनती कि नहीं बनती? तो पेट में गैस डाइजेस्टिव सिस्टम की बनती है, इसका मतलब ये कि कोई भी डाइजेस्टिव प्रोसेस होगा, कोई भी वैस्कुलर मतलब सर्कुलेशन प्रोसेस होगा, वो इस कैविटी के अंदर ही होगा। तो coelenterata का नाम coelenterata इसलिए पड़ा क्योंकि इसके अंदर एक कैविटी पाई जाती है जिसका नाम होता है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। ठीक है, आई बात समझ में? ओके, इसे आप सेंट्रल कैविटी भी कहते हैं। अच्छा, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पे थोड़ी coelenterata नाम रख दिया, इस गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी का नाम है सिलेंटेरॉन। क्या है? सिलेंट्रॉन। ये जो गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी या ब्लैंक स्पेस है coelenterata के उसमें बॉडी में, उसे आप कहते हैं सिलेंटेरॉन। क्या कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों? सिलेंट्रेन। इसीलिए फाइलम का नाम coelenterata पड़ा। ठीक है ना, इस जो फाइलम के जीव हैं उन्हें हम Cnidaria भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Cnidaria. ठीक है, why these are these phylum, this phylum is called as Cnidaria? क्योंकि इनके पास होती हैं स्टिंगिंग सेल्स। क्या होती है इनके पास? Stinging cells. What is the stinging cells? Stinging cells वो सेल्स होती हैं जो किसी को भी डसने के काम आती हैं। ठीक है, इनको हिंदी में आप दंश कोशिकाएं कहते भी हैं। आई बात समझ में? सो, इनके पास Cnidaria फाइलम, इसका दूसरा नाम Cnidaria इसलिए है क्योंकि इनके पास स्टिंगिंग सेल्स होती हैं, दंश कोशिकाएं होती हैं, जिनका नाम होता है नीडोब्लास्ट। क्या होता है? नीडोब्लास्ट। ओके, अब समझ में आई आपको बात? नीडोब्लास्ट के पास या नीडोसाइट सेल भी इसको आप कहते हैं। सो, इस फाइलम का नाम Cnidaria इसलिए है क्योंकि इनके पास नीडोब्लास्ट सेल पाई जाती है। नीडोब्लास्ट को दंश कोशिका भी कहते हैं। इस नीडोब्लास्ट के अंदर होता है निमेटोसिस्ट। क्या होता है? निमेटोसिस्ट। आई बात समझ में? ठीक है, ओके। अब ये जो निमेटोसिस्ट होता है ये एक टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिसे आप कहते हैं हाइप्नोटॉक्सिन। ठीक है, अब आपने वो गाना सुना होगा ना, ब्लू आईज हिप्नोटाइज तेरी कर दी है मैनू। इसका मतलब ये कि हिप्नोटाइज का मतलब होना है आ, खो जाना, ठीक है, अपनी मस्ती में मस्त होना, बेहोश होना।
आई बात समझ में? तो इनके अंदर नीडोसाइट सेल्स के अंदर क्या होते हैं? निमेटोसिस्ट होते हैं, जिनके अंदर एक प्रकार का टॉक्सिन होता है, एक प्रकार का जहर होता है, जिसे हम हाइप्नोटॉक्सिन कहते हैं, ठीक है। ये इसे आप वेनम भी कह सकते हैं, जैसे स्नेक के अंदर वेनम होता है ना, वैसे इसे भी आप क्या कह सकते हैं, वेनम भी कह सकते हैं, ठीक है। ये जो वेनम है ये किससे मिलकर बना है? ये वेनम मिलकर बना है फिनॉल और किससे? फिनॉल और आपकी बहुत सारे प्रोटीन से। आई बात समझ में? कोई दिक्कत इसमें? सो, इसका नाम Cnidaria क्यों पड़ा आपको समझ में आया? Because they have cnidocyte slide. Cnidocyte के अंदर निमेटोसिस्ट होता है, निमेटोसिस्ट के अंदर एक वेनम, एक जहर होता है जो कि प्रोटीन और फिनॉल से मिलकर बना है, इसे आप हाइप्नोटॉक्सिन कहते हैं। ये जो वेनम है ये इनकी पूरी बॉडी में खासकर टेंटिकल और इनके माउथ के पास पाया जाता है। जब भी इनका शिकार इनके पास आता है ये दन से जाकर से चिपक जाते हैं, पूरे हाइप्नोटॉक्सिन उसके बॉडी में घुसड़ देते हैं। उनका प्रे जो होता है, उनका जो शिकार होता है वो क्या ऐसा हो जाता है, शांत हो जाता है, ढीला हो जाता है, धीमा हो जाता है और टेंटिकल उसे पकड़ के कप कर लेते हैं, खा जाते हैं, ठीक है। नाउ ये अच्छा, मैं वही बता रही थी आपको कि नीडोसाइट सेल होती क्या है। नीडोसाइट सेल होती है स्टिंगिंग सेल। स्टिंग मतलब टिंग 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 टिंग, ठीक है। तो बिच्छू में भी स्टिंगिंग सेल्स होती हैं, स्टिंगिंग को ऑर्गन होता है डसना, ठीक है, डंश डसना, किसी को काट लेना, डस लेना, ठीक है, इसको डसना कहते हैं, ठीक है। सो ये नीडोसाइट सेल स्टिंगिंग सेल है जिसमें निमेटोसिस्ट होता है, निमेटोसिस्ट में वेनम होता है। ये क्या करने का काम करते हैं, ठीक है, ये क्या करने का काम करते हैं, ये क्या करते हैं, एंकरेज करने का काम करते हैं। एंकरेज का मतलब क्या होता है, इनकरेज नहीं, एंकर करने का। एंकर का मतलब किसी चीज से चिपक जाना, तो ये किसी भी शिकार से चिपक जाने में मदद करते हैं। आई बात समझ में? तो ये किसी भी शिकार से में आ, आ, मदद करते हैं क्या, चिपक जाने में, ठीक है। उसके बाद ये फूड को क्या करते हैं, कैप्चर करने में मदद करते हैं, ठीक है। एक बात बताओ, मैं दौड़े जा रही हूँ, दौड़े जा रही हूँ, दौड़े जा रही हूँ, दौड़े जा रही हूँ, मुझे कोई पकड़ ही ना पाए तो फिर कोई कैसे खाएगा मुझे, ठीक है। पर अचानक से अगर कोई मेरे जीवन में ऐसा आ जाए जो मुझे डस ले, अब मैं मरूंगी नहीं, पर मैं धीरे धीरे क्या हो जाएगा, हिप्नोटाइज हो जाऊंगी, बेहोश हो जाऊंगी और कब से मुझे खा लेगा कौन, Coelenterata, ठीक है। तो ये एंकरेज करने में काम करती है सेल, फूड को कैप्चर करने में काम करती है और मूवमेंट करने में भी काम करवाती है। सो डिफेंस एंड ऑफेंस, ठीक है। ये भाई ऐसा है कि लड़ने में भी काम करेंगे, कोई लड़ने आएगा तो डस लेंगे अपन, ठीक है। ऑफेंस का मतलब ये है कि भाई मारेंगे, भागेंगे, लोकोमोशन चलेंगे और कैप्चर करेंगे फूड को, ठीक है। डिफेंस, ऑफेंस, लोकोमोशन, एंकर करना, चिपकना और कैप्चर ऑफ द फूड, ठीक है। सो आपको समझ में आया Coelenterata को Coelenterata क्यों करते हैं और Cnidaria को Cnidaria क्यों करते हैं, due to the presence of cnidoblast cells which is a type of stinging cells, ठीक है। अब आ जाओ, सो ये जो आपको दिखाई दे रही है ना, ये है देखो गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। इसी कैविटी के आधार पर Coelenterata को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, सीलेंट्रे, सीलेंटेरॉन कहते हैं। और ये जो ओपनिंग आपको दिख रही है इसे आप कहते हैं माउथ। क्या कहते हैं? माउथ। ये आपको भूतनी जैसे जो दिख रहा है ना, ठीक है, ये जो बाल इसके दिख रहे हैं ये है टेंटिकल। टेंटिकल में डॉट डॉट क्या दिख रही है, स्टिंगिंग सेल्स, ठीक है। और ये कैविटी के चारों तरफ आपको कुछ सेल्स दिखाई दे रही है कि नहीं दिखाई दे रही है? अरे बोलो ना, ये सेल्स क्या है वो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब आपने ये समझा ना कि ये जो कैविटी है इसके चारों तरफ आपको सेल्स दिख रही है ना, ये सेल्स का जो है मैग्नीफाइड वर्जन है जिसको हम डिस्कस करेंगे। Shipra Tiwari concept, STC points देखिए क्या है इसके। एसटीसी पॉइंट ये है कि नीडोलॉजी जो है, अगर ये ऐसा आया, cnidology is the study of Cnidaria, ठीक है। अब अगर बच्चों सी तुम हटा दोगे ना इससे तो ये हो जाएगा नीडोलॉजी। नीडो का मतलब क्या होता है, नेस्ट। तो अगर आप किसी बर्ड के नेस्ट के बारे में पढ़ रहे हैं तो it is the nidology. We you have to remove the C, but if the C is included it is the nidology which is the study of Cnidaria, ठीक है। अब हम लोग इसके बात करेंगे, बॉडी वॉल के बारे में बात कर रहे हैं। गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी समझ में आई ना आपको? चलो अब आगे बात करते हैं। ये रेड कोरल है आपका, ठीक है, ये जेली फिश है आपकी, कितनी बेहतरीन लग रही है। देखो समंदर में जाओगे तो छूना मत इसको, नहीं तो स्टिंगिंग सेल है, डस लेंगे मर जाओगे वहीं पे, ठीक है। ये जेली फिश है और ये आपका रेड कोरल है, कोरल है। रेड कोरल जानते हो क्या? तो मूंगा, जो मम्मी कहती है ग्रह शांति होगी पहन लो, वो एक्चुअली एक टाइप का Coelenterata जीव है। तो मम्मियों के मन की शांति के लिए पहन लो, पर एक्चुअली वो जीव को पहन के क्या शांति होगी भाई, ठीक है। सो हैबिटेट देखते हैं, हैबिटेट जो भी आप कहते हैं इसको, कहाँ रहता है ये? मोस्टली हाइड्रा को अगर आप छोड़ दें, ठीक है, hydra is a fresh water coelenterate. Hydra को अगर आप छोड़ दें तो ये कैसे होते हैं? मराइन, समुद्री जीव होते हैं, समंदर में रहना इनको पसंद है। कार्निवोर्स होते हैं, ठीक है, कार्निवोर होते हैं, मांसाहारी। अब समंदर में तुमको शाकाहारी भोजन मिलेगा क्या, ठीक है। उसके बाद इनके कुछ फॉर्म फिक्स्ड होते हैं और कुछ फॉर्म फ्री फ्लोटिंग होते हैं। फिक्स्ड में मैं, अच्छा आपको पता है ये मैंने क्यों लगाया आपको, ठीक है, ये मेरे को मजा आ रहा था क्या लगाने के लिए, नहीं, यहाँ पर कुछ फिक्स्ड होते हैं, मतलब कोरल्स अगर आप बात करें, ठीक है, corals are the example of coelenterate. तो जो कोरल्स होते हैं वो हमेशा जमीन से चिपके हुए रहते हैं, ठीक है। और जब फिक्स्ड है, फिक्स्ड का अगर हम स्पेसिफिक टर्म की बात करें तो सेडेंट्री, ठीक है, तो ये सेडेंट्री होते हैं, किसी चीज से चिपके हुए रहते हैं, या तो ये फ्री फ्लोटिंग होते हैं जैसे कि जेली फिश। हैबिटेट समझ में आया आपको? मेराइन होते हैं, खाना खाते हैं, मांसाहार होते हैं, ठीक है, फिक्स्ड रहते हैं या फ्री फ्लोटिंग भी हो सकते हैं, ठीक है। नाउ लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, आहा, एक एक पॉइंट आपको मैं पूरे हर फाइलम का क्लियर कर रही हूं। अगर कोई कंफ्यूजन होगा तो प्लीज मुझे बताना, पर आई डोंट थिंक सो कि इतने सिंपलेस्ट वे में यूट्यूब में कोई भी तुम्हें पढ़ा सकता है, इतना सिंपल तो कोई नहीं पढ़ा सकता भैया, ये गारंटी है, ठीक है।
लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं हम लोग। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मतलब कैसा है, ठीक है। अभी तुमने क्या पढ़ा, रेडिएटा, ठीक है, रेडिएटा पढ़ा ना। रेडिएटा में मैंने तुम्हें क्या बताया था कि जिनमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है वो रेडिएटा के अंदर आते हैं। तो भैया ऐसा है कि इनके पास बॉडी में हर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए स्पेसिफिक टाइप ऑफ टिश्यूज पाए जाते हैं। आई बात समझ में? तो इनकी बॉडी में हर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए स्पेसिफिक टाइप ऑफ टिश्यूज पाए जाते हैं। दैट इज वाई मैंने बोला कि भैया टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। सिमेट्री की बात करें तो रेडिएटा है तो भैया कौन सी सिमेट्री होगी, रेडियल। सेंटर से आप इसे काटते जाइए तो आपको इक्वल भाग मिलते जाएंगे। अगर जर्म लेयर की बात करें तो डिप्लोब्लास्टिक है। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब मैं आपको हर बार ही बताती हूँ, पर देखो ना मुझे ऐसा लगता है कि यही बता बता के जीवन बीत जाएगा। इनके पास दो लेयर होती है, एक होती है एक्टोडर्म और एक होती है एंडोडर्म। डन। उसके बाद इसके बीच में क्या भरा हुआ होता है, इसके बीच में भरा होता है मीजोग्लिया। मीजोग्लिया एक जिलेटिनस मटेरियल है जिसमें फ्री सेल इधर उधर घूमती रहती है, ठीक है। अमीबोसाइट पाई जाती है ना, पोरीफेरा में पढ़ा था अपन लोगों ने। सीलोम डिप्लोब्लास्टिक है तो क्या सीलोम होगा मेरे लाल? नहीं होगा, ये एसिलोमेट होते हैं। तो हमेशा पहला कंडीशन ही सीलोम बनने का ये है कि तीन लेयर होनी चाहिए, पर बहुत सारे ऐसे फाइलम है जिनमें तीन लेयर है पर सीलोम नहीं है, जैसे कि प्लेटेहेलमिन्थ्स और एस्केहेलमिन्थ्स, ठीक है। सो प्लेट सीलोम जो है इनके पास नहीं है, कारण ये है कि इनके पास मीजोडर्म ही नहीं है, बीच वाली लेयर ही नहीं है। आगे बढ़े, सो ये जो डायग्राम है ये हाइड्रा का है। ओके, नाउ आगे बात करें आगे, आ, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं बॉडी वॉल की, ठीक है। तो अभी आपने थोड़ी देर पहले क्या पढ़ा कि ये होते हैं डिप्लोब्लास्टिक। ये कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक, मतलब इनकी बॉडी में एक आउटर लेयर होती है और एक इनर लेयर होती है, ठीक है। अब हमको ये समझना है कि आउटर लेयर में कौन-कौन सा सेल होता है और इनर लेयर में कौन-कौन सी सेल होती हैं, जो कि अभी आपने पढ़ा कि इनके में ग्रुप ऑफ सेल्स होती है, टिश्यूज होते हैं जो अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। इसका मतलब ये कि इनके पास बहुत सारे टाइप ऑफ सेल्स होती हैं, तो इनके आउटर लेयर में भी बहुत सारे टाइप की सेल्स होती हैं और इनर लेयर में भी बहुत सारी सेल्स होती हैं, और दोनों के बीच में एक स्पेस है जिसका नाम है मीजोग्लिया, जिसमें फ्री सेल्स घूमती रहती है। तो बॉडी वॉल जो है ये कितने लेयर से बनी है बच्चों? ये बनी है दो लेयर से। आउटर लेयर को हम कहते हैं एपिडर्मिस। एपिडर्मिस कितने प्रकार की सेल से बनी हुई है? सात प्रकार की सेल से बनी हुई है, ठीक है। याद नहीं होगा तो छोड़ देना, पर नाम में ही काम है, काम तो सबसे बड़ा होता है भैया। सबसे पहली जो सेल आउटर लेयर में प्रेजेंट होती है वो होती है स्टिंगिंग सेल्स। क्या होती है? Stinging cells. इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम नीडोसाइट सेल भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग इसको? नीडोसाइट सेल्स कहते हैं, जो कि प्रेडेटर को बेहोश करने में इस्तेमाल करती है, ठीक होती है, ठीक है। तो प्रेडेटर रोने लगेगा ऐसे करके, ओके। तो ये जो सेल्स होती है ये सबसे आउटर लेयर में पाई जाती है और ये एक हाइप्नोटॉक्सिन रिलीज करती है जो कि बेहोश करने का काम करती है।
इंटरस्टिशियल सेल जो होती है आउटर लेयर में, इन्हें हम टोटीपोटेंट सेल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? टोटीपोटेंट सेल कहा जाता है। टोटीपोटेंट सेल जो होती है ये क्या करती है? टोटीपोटेंट सेल जो होती है ये, अ, बेसिकली रीजनरेशन करने में मदद करती है, ठीक है। सो ये क्या करती है कि कुछ भी Coelenterata में टूट गया, कुछ भी डैमेज हो गया, कुछ भी नया बनाना है तो यही सेल काम करती है, ठीक है, इंटरस्टिशियल सेल। अब ये है एपिथेलियो मस्कुलर सेल, ठीक है, एपिथेलियो मस्कुलर सेल ये किसमें काम करती है? ये इन्हें हाइड्रोप्रपल्शन मूवमेंट, मतलब कि ऐसा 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 मूवमेंट करने में मदद करती है, या लोकोमोशन में मदद करती है, या फूड को ट्रैप करने में मदद करती है और भागने में मदद करती है, ठीक है, क्योंकि मसल्स हैं तो कौन सी मसल्स होती हैं? They have smooth muscle fibre, ठीक है, जो कि, अ, कंट्रोल करती है लोकोमोशन में, खाने को पकड़ने में, लड़ाई झगड़ा करने में, ये सारी चीजों में, ठीक है। ये हो गई एपिथेलियो मस्कुलर सेल। दूसरी सेल जो है ये क्या निकालती हैं? ये सिक्रीट करती हैं, ताकि ये कम्युनिकेट कैसे करेंगे? So they, they secrete some hypnotoxin, they secrete some hormones, तो नहीं होगा टॉक्सिन, ये सब, ठीक है। तो ग्लैंडुलर सिक्रीशन होती है। सेंसरी, ठीक है, सो इनकी जो टेंटिकल्स होते हैं दे आर सेंसरी पार्ट, इनके पास सेंसरी सेल्स होती हैं। अगर इनको पता है कि इनका शिकार इनसे ज्यादा मजबूत है तो भैया खिसक लो, नहीं तो दबोचे जाओगे। तो सेंसरी सेल्स इनके पास होती हैं जो टेंटिकल्स के पास और इनके माउथ वाले एरिया पे होती है, जो इनको भगाने में मदद करती हैं। जर्म सेल्स जो होती हैं ये बनाती हैं इनके, अ, जर्मिनेटरी पार्ट, जो कि स्पर्म एंड ओवा, ये सारी चीजें जो भी रिप्रोडक्शन में काम आती हैं। नर्व सेल्स, हालांकि इनके पास कोई नर्व सेल नहीं होती है, मतलब ए पोलर टाइप का नर्व है। ये क्या है मैं आपको बताऊंगी। ए पोलर नर्व होती है जो कि इनको कोऑर्डिनेट करने में मदद करती है, ठीक है। नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे हम लोग। नाउ अगर हम बात करें, ठीक है, सपोज that कि मैं ये बात कर रही हूं, सपोज that, अ, अ, जैसे कि मान लीजिए कि ये आपका एक हाइड्रा है, ठीक है, suppose that this is a hydra of yours, ठीक है। अब ये जो हाइड्रा है, सपोज that ये आपके क्या है, टेंटिकल्स हैं, ठीक है। सपोज that ये tentacle, I know I am a bad drawing artist, पर लेट इट बी, ठीक है। अब ये जो है आपकी कौन सी लेयर हो गई, ये आउटर लेयर हो गई, डन, ठीक। ये क्या हो गई आपकी आउटर लेयर, और ये हो गई आपकी इनर लेयर, डन। या रेड वाली को ही मान लेते हैं अपन, इनर लेयर क्या टेंशन है, ठीक है। सो इस वाली को आप कहते हैं, क्या कहोगे इसको हम लोग, इसको हम लोग कहते हैं एपिडर्मिस, ठीक है। इसको आपने क्या कह दिया, इसको आपने कह दिया एपिडर्मिस, ठीक है, ओके। ध्यान से देखो, इसको हम लोगों ने कह दिया एपिडर्मिस।
और इसे आप कह दीजिए, अ, अंदर वाली कह दीजिए, या इसी को अपन लोग क्या कह सकते हैं, गैस्ट्रोडर्मिस। क्या कह सकते हैं इसको अपन लोग, गैस्ट्रोडर्मिस। मुझे हाइपोडर्मिस याद आ रहा था, ठीक है। सो इसे आप क्या कहते हैं, गैस्ट्रोडर्मिस। अब इसका नाम गैस्ट्रोडर्मिस क्यों है, क्योंकि ये जो कैविटी है, ये कौन सी कैविटी है, ये कैविटी है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। क्या नाम है इसका, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। तो जो कैविटी के सामने जो लेयर होगी, ये कैविटी और कैविटी के सामने सबसे पहले कौन सी लेयर आती है, गैस्ट्रोवैस्कुलर, गैस्ट्रुलर लेयर या, अ, आपकी गैस्ट्रोडर्म, ठीक है। तो इनर लेयर होती है, इसमें पांच प्रकार की सेल होती है। एंडोथीलियम, एंडोथीलियम वो होती है जो उन्हें न्यूट्रिशन देती है। इंटरस्टिशियल, ये टोटीपोटेंट सेल होती हैं जो कि वियर एंड टीयर जो है उसको सुधारती हैं। ओके, नेक्स्ट सेंसरी सेल भी इनके पास भी होती हैं, ये भी सेंस करते हैं। नर्व सेल इनके पास भी होती है, जर्म सेल भी इनके पास होती है। मतलब ऑलमोस्ट अगर आप देखें स्टिंगिंग सेल के अलावा और आपकी मस्कुलर एंडोथीलियल सेल के अलावा, ग्लैंडुलर सेल के अलावा ऑलमोस्ट सारी सेल्स कैसी हैं, सेम, ठीक है। So how many layers we have in the body wall of the this coelenterata? We have two layers in the body wall of coelenterata and seven cells in the outer layer and five cells in the inner layer. अब आप देखिए कुछ सेल्स के डायग्राम्स तो मैंने यहाँ पे बनाए भी हैं। तो ये इसका माउथ है, ये हाइड्रा है, हाइड्रा बेस्ट एग्जांपल होता है इसलिए उसको लोग यूज करते हैं। हाइपोस्टोम होता है, टेंटिकल होता है, ठीक है, अ, यहाँ से बड करता है और जहां से अटैच होता है उसको आप पेडंकल कहते हैं। अब समझना मेरी बात को, ये है इसका एक्टोडर्म, ये है इसका एंडोडर्म, ठीक है। बाहर वाली लेयर को आप क्या कहते हैं, एक्टोडर्म, अंदर वाली को आप क्या कहते हैं, एंडोडर्म। बीच में एक जिलेटिनस मटेरियल है जिसमें फ्री सेल घूमती रहती है, पर यह है जिलेटिनस नॉन लिविंग मटेरियल है जिसे आप मीजोग्लिया कहते हैं। ओके, अब एक्टोडर्म में आपको सबसे पहली सेल कौन सी दिखाई दे रही है, निमेटोसाइट, ठीक है, nematocyst, actually it is nematocyte not nematocyst, बहुत सारे इसको निमेटोसिस्ट भी कहते हैं, ये है निमेटोसाइट, ठीक है। उसके बाद इनमें कौन सी दिखाई दे रही है, इंटरस्टिशियल सेल, जो कि जर्म सेल है, वियर एंड टीयर को म-, मदद करती है और नई जर्म सेल्स बनाती है, रिप्रोडक्शन वाली सेल्स बनाती है। ये निमेटोब्लास्ट सेल्स हैं, ठीक है, क्या है, निमेटोब्लास्ट सेल्स हैं जो कि निमेटोसिस्ट बनाती हैं। नाउ सेंसरी न्यूरॉन है जो कि सेंसिटिविटी का काम करते हैं, ठीक है। एंडोडर्म में भी दे हैव सीलिया, जो कि ये कैविटी है, ये कैसी है, ये अंदर कैविटी आ गई इसके, ठीक है। अब इनके पास न्यूरॉन्स होते हैं। कुल मिला के आपको एक लेयर ये दिख रही है, एक लेयर ये दिख रही है। निमेटोसाइट को दिमाग में रखिए, जो कि दंश कोशिकाएं कहलाती है, ठीक है। आई बात समझ में, कोई दिक्कत? नाउ स्केलेटन के बारे में अगर हम लोग बात करें, स्केलेटल जो होता है इनका, ये स्केलेटल देखिए बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं Coelenterata के जिसमें आपको कोई स्केलेटन नहीं दिखाई देगा, जैसे जेलीफिश। जेलीफिश बहुत ही ट्रांसपेरेंट, बहुत ही नाजुक दिखाई देती है, तो उनमें स्केलेटन नहीं होता। पर अगर आप बात करें कोरल्स की, किसकी बात करें बेटा, अगर आप बात करें कोरल्स की, तो कोरल्स के पास तो स्केलेटल होता है, ठीक है। They have exoskeletal which is made up of calcium carbonate. आई बात समझ में? तो इनके पास कोरल्स जो होते हैं इनके पास एक्सोस्केलेटल होता है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट बना होता है। We have so many types of corals, red coral, blue coral, ठीक है, बट स्केलेटल जो आपका जेलीफिश होती है उनमें स्केलेटन नहीं होता है। So these are the corals, ये दिख रहे हैं आपको कोरल्स, ये देखिए कितना बेहतरीन इमेज है ये, ठीक है। सो, आप क्या देख रहे हैं यहाँ से देखिए आप, अभी आपको ये वाला इमेज छूटा हुआ था, मैं बता दूं आपको, आ जाइए। हाँ, तो देखिए आप ध्यान से समझिए, ये इसकी आउटर लेयर है। आउटर लेयर में नीडोसाइट दिख रहा है, नीडोसाइट के अंदर आपको निमेटोसिस्ट दिख रहा है जिसके अंदर, अ, हाइप्नोटॉक्सिन भरा हुआ है। एपिथेलियो मस्कुलर सेल दिख रहा है जो कि मूवमेंट में मदद करता है। और इंटरस्टिशियल सेल को हम टोटीपोटेंट सेल या जर्म सेल के नाम से भी जानते हैं, जो कि जर्माइनल कोशिकाएं बनाते हैं ताकि रिप्रोडक्शन में मदद मिले, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको मायोफाइब्रिल्स दिख रहे हैं जो कि मूवमेंट में मदद करते हैं। सेंसरी सेल्स भी आउटर लेयर में आपको दिखाई दे रही हैं जो कि सेंस पता है कि भाई ये शिकारी आ रहा है तो खिसक लो, ठीक है। उसके बाद आउटर लेयर को हम एपिडर्मिस भी कहते हैं, बीच में आ गया मीजोग्लिया और अंदर वाली को गैस्ट्रोडर्मिस कहते हैं। गैस्ट्रोडर्मिस में क्या क्या दिखाई दे रहा है? ग्लैंडुलर सेल दिखाई दे रही है, मायोफाइब्रिल्स दिखाई दे रहे हैं और न्यूट्रिटिव मस्कुलर सेल्स या एंडोथेलियल सेल्स भी दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो आपको मेन ये वाला पॉइंट याद रखना है कि आउटर लेयर में आपको नीडोसाइट दिखाई देगा जिसमें आपकी निमेटोसिस्ट होंगी जिसके अंदर टॉक्सिन भरा हुआ होता है, ठीक है। So this is all about the some latest general characteristics of the Coelenterata. I hope you learned and enjoyed the video. In the next class I will tell you more general characteristics of, uh, Cnidaria. So see you in the next class. Thank you so much.